Hello friends, what's up? How are you? I hope that you are well, you are okay, you are fine. So I am Sandeep West, again with you friends. और आप कैसे हैं? और मैं आशा करता हूँ, आप खोश होंगे, आप जहां भी होंगे, अच्छे होंगे, प्रशन्ने होंगे. So friends, आज तक हमने डिसकस किया है, different different topics पर. और आज कुछ अलग topic है, और आज एक के, as a problem के रूप में एक हमारे जो श्रोता गण है, हमारे जो दर्शक गण है, उन्होंने पूछा है. और उनकी problem कुछ इस प्रकार है कि, उनका कहना है कि, कि sometimes होता है, जैसे हमारे family में कि, हम कोई decision लेना चाहते हैं, जैसे life से related, या career से related. So, ऐसा कभी-कभी होता है कि, family में लोग हमारा साथ नहीं देते हैं, कभी-कभी, अगर हमें career से related, कोई अपना profession चूज करना है, So, उसमें भी क्या होता है कि, हमारी family कभी-कभी हमारा साथ नहीं देती है, और हमें कहीं न कहीं, उसके अंदर demotivate करती है, और उसके बाद क्या होता है कि, हम और ज़्यादा demotivate होते हैं, होते जाते हैं, और कहीं न कहीं, हमारे logics जो होते हैं, हमारे जो concept होते हैं, हमारा या फिर कोई जो हमारे जीवन से related problem होई या फिर कोई step हम लेना चाहते हैं उसमें क्या होता है कि जो हमारी family होती है वो अगर हमें support नहीं करती है तो ऐसे case में हम बहुत ज़्यादा अकेले पन के अन्भूती करते हैं हताश हो जाते हैं निराश हो जाते हैं हमें उस field में जाना समस्या है और इसके ओपर भी हमारा अपना analysis है और उसके according आपको कुछ हम यहां बताएंगे कुछ points में बताएंगे some of the points I have so एक-एक करके discuss करेंगे आपके साथ कि किस प्रकार से ऐसी समस्या से हम निपट सकते हैं friends so आईए देखते हैं कि first point क्या है try to control yourself let not happen any misconduct right friends देखिए first जो है ऐसे case में क्या है कि अगर अपने family के साथ आपने share कर दी है आपकी जो समस्या है या फिर आप जो चाहते हैं इस टप लेना family में अपनी life में so ऐसे समय क्या है कि अपने उपर फिर आपको control करना होता है कहीं न कहीं अगर आपने अपनी बात रख दी है उसके बाद उनका जो reaction आता है उसमें आप अपने आपको थोड़ा सा control करने की कोशिश करें बहुत ज्यादा react ना करें और कहीं न कहीं ऐसी कोशिश करें कि misconduct ना हो जो हम लोगों के बीच जिस तरह की भी बाते हो रही हैं वो कहीं न कहीं explosion के रूप में ना है या फिर यह family वालों के लिए भी है और जो individual है जो अपनी बात रख रहा है यह दोनों को सलाह दी जाती है कि और उस particular family को भी यह कोशिश करनी चाहिए कि बात बहुत ज्यादा ना बढ़ जाए जो सामने वाला बंदा है वो hurt हो जाए कि न कहीं और इतना ज्यादा हो जाए कि कोई ऐसा कदम उठा ले कि जिसके बाद फिर पस्ताना रह जाए इसलिए दोनों पक्ष की तरफ से कहने का मतलब है जो family है और जो individual person है दोनों को कहीं न कहीं सयम बरतना आवश्यक होता है आई देखते है next one क्या है friends give them time to rethink friends क्या होता है कि कभी कभी क्या होता है कोई बात जब हम शुरुआती दोर में रखते हैं तो उस समय क्या होता है जो family वाले होते हैं जो लोग होते हैं जो हमसे बड़े होते हैं उस समय इतना ज़्यादा वो सोच नहीं चुके हैं उनको छोड़ देना चाहिए जैसे कि आपने करियर को लेकर आपने बताया कि भाई ऐसा करना चाहते हैं हो सकता है कि आपने MBBS किया है और फिर उसके बाद आपको लग रहा है कि नहीं हमें actor बनना है हो सकता है कि आपने कोई और कोर्स के LLB का कोर्स किया है लेकिन उसके बाद आपको लग रहा है हमें काउंसलर बनना है तो friends क्या होता है कि ऐसे समय आपके अंदर की तो आवाज होती है लेकिन जब family person है वो कहीं न कहीं ये admit करने को तयार नहीं होते हैं या फिर कोई आपका life का decision होता है आपको ऐसा लगता है कि शायद हमें आगे बढ़ जाना चाहिए लेकिन कभी-कभी जो आपके family person होते हैं वो ऐसे logics आपको देते हैं कि आप खुई confused हो जाते हैं कभी-कभी ऐसे समय लेकिन ऐसे समय कुछ न कुछ धीरस की जरूरत होती है और उनको भी कुछ समय देने की आवश्यक्ता होती है हाई देखते हैं नेक्स वन क्या है ओके तो नेक्स वन इस आप इस विश्वास की कमी होती है जिससे क्या होता है अगर जो family है वो उसके against में कोई logic हमारे सामने put up करती है तो उसका हम answer नहीं दे पाते हैं कहीं न कहीं हमको अंदर से आवाज आ रही होती है कि हम जो करना चाहते हैं वो शायद हम अच्छे से कर लेंगे लेकिन कुछ न कुछ हमारे अंदर confidence की कभी कभी कमी हो जाती है लेकिन अब आपको जरूरत होती है जो कि हमने third number पर बताया आपको कि अब आप analysis करिये उन सब चीजों के बारे में जो आपने decide किया है और एक honest analysis करिये और analysis करते हुए अपने confidence को बढ़ाईए है ऐसा नहीं emotional हो करके confidence को नहीं बढ़ाना है आपको एक analysis करना है एक healthy analysis करना है अगर आप एक healthy analysis करते हैं फिर आपको हर चीज clear आपके mind में आएगी कि हाँ ये चीज ऐसी है और उसके बाद फिर अपने confidence को boost up करिये इससे क्या होगा कि आप कहीं न कहीं आपका brain जो होगा आपके understanding होगी आपका mind कहीं न कहीं growth होगा और बहुत सारी चीजों पर आप अपना जो स्वतंत्र विचार है वो कहीं न कहीं सोच सकते हैं लेकिन जब analysis करें आप तो स्वतंत्र मन से करें ऐसा नहीं कि किसी ने आपको बहुत ज़्यदा advice दे लिया उसके प्रभाव में आकर नहीं आप ये सोचिए कि आपके अंदर क्या चीज़ चल रही है आपके अंदर ability कौन सी है आप क्या करना चाहते हैं सब कुछ सोचते हुए सारे dimension लेते हुए आपको analysis करना होगा दोस्तों और उसके बाद आपका confidence खुद बढ़ जाएगा आई देखते हैं next one क्या है listen your inner voice with honesty and past bad experience if you have do consider on there देखें क्या होता है कि अपने अंदर की आवाज सुनिये inner voice जिसको कहा अब दूसरी बात इनों ने कहीं कि अगर past experience रहा है तो उसको लेकर भी analysis आपको करना होगा कहीं न कहीं तो सबसे पहले क्या है अपने अंदर की आवाज और जब आपने अंदर की आवाज सुनी तो आपको लगा कि नहीं हमें इसमें आगे बढ़ना चाहिए जो particular field है या particular subject है या particular matter है उसमें हमें आगे जाना चाहिए फिर उसके बाद आपको लगता है नहीं आपको लोग भी समझाते हैं कि आप ऐसा हमारे श्रोता ने बताया कि उन्होंने काया कि हमारा जो past experience रहा है वो बहुत ही ऐसा र हुआ था क्योंकि अगर past experience को ही लेकर हम बैठ जाएंगे फिर तो life रूख जाएगी friends फिर तो growth आपकी जहां है आप वहीं रूख जाएंगे इसने friends honest हो करके आप ये सोचिए ये analysis करिए कि वास्तों में past incident में हुआ क्या था हमारी mistake थी या other one की mistake थी या फिर हमने कहां कहां mistake की थी या फिर हमें क्या करना चाहिए था क्या नहीं किया हमने या फिर ऐसा तो नहीं हम बहुत जादा emotionally हमने अपने आपको परिशान की या फिर कहीं न कहीं हमने उसमें भी mistakes किये थी right friends तो उसमें क्या है, बहुत ही honest होकर, emotional होकर के नहीं सोचना है, कि नहीं, हमें ऐसा लगता है, कि हमारा जो past experience रहा है, वो बहुत ही cruel रहा है, bad रहा है, इसलिए मैं ऐसा step आगे नहीं बढ़ा सकता, लेकिन friends क्या है, अगर हमने, हमको कभी भी ऐसा experience हुआ है, तो क्या हम आगे न analysis करते हैं, अपने अंतरात्मा से, अपने अंदर की आवाज से, जैसे कहा है, inner voice, अपने अंतरात्मा से एक तरीके का conversation आपको करना होगा, कि पिछले समय में जो आपका past experience रहा है, उसमें आपने क्या किया है, और अभी situation क्या है, तो उसमें कहीं न कहीं आपको देखने को मिल कि आप कोई न कोई अगर अंतर ढूर पाते हैं, तो ये आपके लिए एक अच्छा analysis कहा जाएगा, और हो सकता है कि उसके थ्रू आप आगे बढ़ जाए, light में, क्योंकि क्या होता है, friends, बहुत जादा अगर हमने अपने mind में ये बिठा लिया, कि अप शायद हमें आगे की आवाज सुननी होती, तो आज हम किसी और फैसले पर होते हैं, इसलिए इससे डरने की आवाज शेकता नहीं है, लेकिन बहुत ही शांती के साथ, बहुत ही cool mind हो करके, बहुत ही जिसको कहते हैं, एकदम संतुली तवस्था में हो करके, हम इन सब चीजों पर विचार करें, या फिर किसी अच्छे दोस्त की आप इसमें health ले सकते हैं, मदल ले सकते हैं, बशर्टे वह दोस्त अच्छा हो, राइक, या फिर आपके अपने parents हैं, अगर आपको लगता है कि वो सही आपको दिशा निर्देश दे रहे हैं, या फिर आपको लगता है कि हाँ आप इतने capable क्योंकि friends क्या होता है जितना ज़्यादा आप उन सब कीजों पर सोचते हैं अपने आप, अपने आप analysis करते हैं उसमें क्या होता है कि आप उतनी ज़्यादा maturity level को हासिल करने में सक्षम हो जाते हैं Okay friends, so आएए देखते हैं next one क्या है Day by day do practice to increase your confidence if you are on right track Okay friends, don't try to pull back yourself from current position otherwise again you will get in past grief or drama दिखे friends कहा गया है कि day by day यानि कि दिन बुदिन आप अपने confidence को अपने आत्म विश्वास को बढ़ानी के लिए practice करें Practice in the sense उस particular दिशा में कारे करें अपने आप करें बूस्ट अप करें क्योंकि बैटने से तो अच्छा है कुछ हम काम करें अपने confidence के लिए अपने आत्म विश्वास के लिए और फिर कहा गया है कि don't pull back yourself अपने आपको अगर बिना कुछ किये अगर हम अपने आपको पीछे खीच लेते हैं friends तो क्या होगा कि past में जो भी हम छेलते आएं हैं या फिर जिस परकार की जो mental परिस्तियां हमारे साथ रही हैं या फिर और भी परिस्तियां जिस परकार से हमारा mindset रहा है शायद हम फिर से उसी उसी परकार के दलदल में चले जाएं तो ये friends क्या होगा अपने साथ ना इंसाफी हो जाएगी इसलिए बहुत ही ये आशा पूर्ण जरूरत है आशावादी हो करके हम आगे की तरफ विचार करें अपना कदम आगे बढ़ाने के लिए हाला कि हो सकता है कि कुछ आपको समय लगे लेकिन समय लेकर के ये कोशिश करें कि हम आगे की ओर बढ़ेंगे ओके फ्रेंट्स आई देखें नेक्स्ट वन don't change your perception because of others say it to change but use your experience and understandings don't behave like child friends आपका जीवन में अपना अनभव रहा होगा इसमें लिखी यही बात बताई गई है कि ऐसा नहीं कि दूसरों ने कह दिया है others say and you are going to change your perception किसी ने कह दिया है अब हमारा जो perception था हमारा जो experience था हमारी जो एक understanding थी life को ले करके अब मैंने सारा change कर दिया नहीं छोड़ो हाँ यह सही कह रहे है फिर क्या होगा friends next time जब आपको ऐसा लगेगा कि नहीं शायद हमें ऐसा करना चाहिए था उसने ऐसा किया था इसलिए मैंने change कर दिया then you will feel frustration friends उस समय आपको बहुत ज़्यादा frustration होगा और आप किसको दोशी वानेंगे किसी ऐसे इंसान को जिसका आपने कहना माल लिया right friends, so ये बहुत जलूरी है कि आप खुद्ब खुद्ध जिम्मेदारी लेने की कोशिश करें आपना analysis करते हैं, अपना सूच, विचार चलाते हैं so क्या होता है, दीरे-दीरे हम अपनी responsibility लेते हैं और जब भी कभी आपको ऐसा लगता है आके, फिर जब ऐसी परिस्थिती आती है, आपको लगता है कि शायद ऐसा नहीं, ऐसा था, ऐसा नहीं, तो कहीं न कहीं आपका mind grow up होगा, आप कहीं न कहीं और mature होंगे, आपका experience और बढ़ेगा, इसलिए कोशिश करें कि आप बहुत ज़्यादा दूसरों का कहना ना मान करके, अपनी लाइख में उनका interference अलाओ ना करें, फ्रेंट्स, इसी में आपको कहा गया है, don't behave like child, don't be hopeless, be mature and go ahead, कि कभी भी hopeless जैसे कि अपने साथ ना करें, क्योंकि क्या होता है फ्रेंट्स, कभी कभी हम बिलकुल निराज से हो जाते हैं, हलागी होता है प्रेंट्स, यह मैं मानता हूँ, I admit it, but आपको hopeless में भी कहीं न कहीं एक ray of hope जिसको कहते हैं, उसको अपने अंदर ला करके, जीवन में आगे बढ़ना होगा, आए फ्रेंट्स देखते हैं, नेक्स वन क्या है, जो कि सेव आपने अपना confidence भी increase कर दिया है, then you are not going to change your perception also, and सब कुछ आपने कर लिया है, suppose that, अब last time क्या आप करेंगे, अब आपको कहीं न कहीं अपना career चुनना है, या फिर कोई वो decision लेना है, अब ऐसा नहीं कि बहुत ही explosive way में आप कुछ करने की कोसिस करें, बहुत ही शांत मन से एक positive thinking के साथ, और जब आप ऐसे करके आगे बढ़ेंगे, और बहुत ही ऐसा नहीं कि बहुत जदा aggressive होकर हम यह सब करें, नहीं, बहुत ही प्रेम भाव से, बहुत ही आनन्द में होकर के यह कारे करें, आगे अगर आपको life में बढ़ना है, तो बहुत aggressive होकर के भी नहीं करन है, बहुत ही slowly slowly अपने आपको move करना है friends, और इस शान्ती में, सुख में, जीवन जीने की एक सही दिशा में कारे करने के लिए, ऐसा नहीं हो कि आप बहुत explosive way में, गुसे में आ जाएं, एंगर में आ जाएं, और अपना decision नहीं friends, बहुत ही आसानी के साथ, अपने family, जो में members हैं, उनको convince करते हुए, क्योंकि आप अपना, अपनी पूरी कोशिश करें, क्योंकि अगर आप अपनी पूरी कोशिश नहीं करेंगे, तो कल को आप यहीं सुचेंगे, कि शायद हमें जो कहना था, हमने पूरी तरीके से नहीं रखा, तो आप उनको समझाएं, कि ये particular course जो 3D debt movie थी, उसमें दिखे, बताया गया, कि उसने अपने फादर को किस तरीके से convince किया, वो एक photographer बनना चाहता था, और उसमें दिखाया गया, जब आमिर खान ने उसको बोला, कि कहीं न कहीं आप अपने फादर को convince करें, अधरवाइस क्या होगा, लाइब के अंतिम पड़ाओं में, आप ये सूच रहे होंगे कि, सारी जिंदगी, हमारे 20, 30, 40 साल, हमने ऐसा गुजार दिया, जो हम करना ही नहीं चाहते थे, सो फ्रेंड़्स, इस में क्या होता है, कहीं न कहीं आपको convince भी करना होता है, अपनी अंदर की भावनाएं भी बतानी होती है, कुछ, कुछ एक ऐसी भावनाएं जो आप वास्तों में बताना चाहते हैं, कि हाँ, अगर ऐसा होता है, तो हम ऐसा कर सकते हैं, या फिर कोई अपने life का decision अगर आप ले रहे हैं तो आपको कहीं न कहीं क्या होता है friends बहुत ही honestly बहुत ही honestly और अपने जो family person है उनको अपने confidence में ले करके उनको ये बात रखनी होती है बहुत ही frame पूरवक रखनी होती है बहुत ही जैसा कि first में कहा हमने कि environment जो हो बहुत ज़ इससे कि क्या हो कि आपकी बात सुनी जाए और आप भी उनकी बात सुने और उनको सारी बाते आप जब analysis आप करेंगे तो और सारी बाते आपके अंदर से निकलेंगी जो आप उनको बता सकेंगे friends जिससे क्या होता है बहुत harmonious वे में आप life में आगे बढ़ जाते हैं so the doors of opportunities for you दोस्तों अब आपको एक नया challenge लेना है जीवन में आगी बढ़ना है शायद वो आपके लिए opportunity के दरवाजे खोल रहा हो and then you will feel that when you have become so determined then after some time family also give you other company support friends क्या होता है कभी कभी family वाले भी जो family person होते हैं वो भी देखते हैं कि इसके अंदर कितना determination है वास्तों में determination है या फिर ये कुछ समय के लिए था so friends ऐसे समय क्या होता है एक transition period होता है ये एक तरीके का आपका exam हो रहा होता है वो सब आपको observe कर रहे होते हैं कहीं कही कि आप कितने पक्के हो अपनी बात पर और ऐसे समय friends हमको हताश होने की ज़रूरत नहीं होती है आप धीरिस्ता के साथ अपना decision लें और आगे बढ़ते जाए डे बाई डे आप बढ़ते जाए फिर देखे कुछ दिन के बाद क्या होता है कभी के भी family वाले भी आपका support करने लगते हैं इसका एक छोटा सा example देंगे कि अभी जो recent में जैसा की हमने सुना है कि अन्ता बच्चन जी जो थे फिल्म industry में कुछ करना चाहते थे तो जब वो अलहाबाद से मुंबई आए तो कहते हैं कि वो अपने against है family के इसका मतलब यह मैं नहीं कहता है आप against करें कहने का मतलब उनके अंदर वो energy थी हो सकता है आपके अंदर वो ऐसी energy हो आपका मन कुछ और तरीके की life जीने के लिए कह रहा हो हो सकता है कि आपके family वाले उस चीट को इतनी तरजी ना दे रहे हो उतना वो उस चीट के लिए आपको प्रेडित भी ना कर रहे हो लेकिन अग आपके अंदर वो energy है वो जज़वा है तो आप friends आगे बढ़ सकते हैं so friends फिर उन्होंने अन्ता बच्चन जी ने आकर के एक अपना संघर्स किया और उसके बाद उस मुकाम पर आई या पज़े so friends क्या होता है कि जब भी हम कोई decision लेते हैं तो उसके up and downs भी होते हैं ऐसा न नहीं friends उसमें क्या होता है कि एक हमारा decision हमारे लिए जिन्दगी में एक ऐसा mood हो जाए जिसकी शायद ही हमने कभी परिकल्पना की हो इसलिए बहुत ही सौमी भाव से हमें आगे बढ़ना है बहुत ही अच्छे चिंतन के साथ आगे बढ़ना है good thoughts, good energy, positive energy, positive vibration, enthusiasm, the positive vibrations in yourself जो आपके अंदर है और जो आपकी willpower है all these type of things इन सब को ले करके आपको जीवत में सकारात्मा को दे हुए आगे बढ़ना है तो friends अपना ध्यान रखें, अपना ख्याल रखें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप औरों को भी ये subscribe करवाए या forward करें ये वीडियो and अपने सारे family members को आप ये forward करें आज कल देखें कि whatsapp का जमाना है, आपको खेने की भी जरूरत नहीं पड़ती है सिधा आप इस वीडियो को forward कर सकते हैं अपने सारे family members के पास क्यों ऐसा मैं कह रहा हूँ, जिससे क्या होता है कि सब अपने आप देखेंगे और कही न कहीं उनको सजगता होगी, सतरकता होगी अपने friends को भी भेजिए, उनको भी कहीं न कहीं कुछ सीखने को मिलेगा friends क्योंकि क्या होता है, अगर ये वीडियो आपकी life में चींज ला देता है, एक बदलाव ला देता है तो कहीं न कहीं हमारा ये वीडियो बनाना सफल हो जाएगा friends ऐसे ही शुभावना की उमीद लिये हुए, मैं आपकी हर problem, हर समस्या को एक वीडियो के form में एक solution देने की कोशिश करता हूँ, और आप भी हमें अगर कोई ऐसी समस्या है, आपके साथ हो रही है, आपके साथ घठित हो रही है, आपके आसपास हो रही है तो आप हमें email करें, sandeepkumarvays at the rate gmail.com, s-a-n-d-w-p-k-u-m-a-r-v-a-i-s-s at the rate gmail.com, इस पर mail करें friends और मैं जरूर कोशिश करूँगा कि उस पर आपके लिए वीडियो बनाऊ, एक अपना suggestion रखूँ, एक अपना analysis रखूँ friends So, इसी के साथ मैं समझीत मुआ वैस, आप से लेता हूँ इजाज़त, thank you, take care